जितने लोग ग्रैन करते हैं आज प्रभ्य शुमासी आपके जीवन में उज्याला करने वाले हैं ये शाया नौ अध्याय और उसका दूबच्छा जो लोग अंध्यारे में चल रहे थे उन्हेंने बड़ा उज्याला देखा जो लोग अंध्यारे में चल रहे थे उन्हेंने बड़ा उज्याला देखा उन्हेंने बड़ा उज्याला देखा और जो लोग घोर अंध्यारे में चल रहे थे उन्हेंने बड़ा उज्याला देखा उन्होंने बड़ा उज्जियाला देखा हलिलुईया जो लोग इन्दी आरे में रह रहे थे जो लोग पापों में रह रहे थे जो लोग नशे में रहे रहे थे जो लोग दुस्तात्मा में रहे थे जो लोग भीमारियों में रहे थे उन्हें बड़ा उज्जियाला देख रहे हलेलुया उन्हें बड़ा उज्जियाला देखा और मती चार अधियाई उसका सोला और सतना बचन में भी लिखा हुआ है और आपकी जिन्दगी में उज्याला भारने के लिए जो लोग घोर अंदकार से भरे होई मिर्द्व के देश में रहते थी जनिके उन्हें ऐसा लगताक थे अब तो हम मरे कितनी ऐसे लोग हैं जो आत्मत्य करने के लिए जा रहे थे मति चारत है 16 ऑर सnya व्क जो लोग अंदकार में बैठे उन्हों मनें बड़ी जो लोग अंदकार में बैठे यहां भी यह दिखा है जो लोग अंदकार में बैठे थे उन्होंने बड़ी जोती देखी आज़ से अंदिक्तारमी जोती देखी और यह समएë से प्रभीएश ने以 स्वरकारज निकटाया है मन्फिराओ आखी वी ये जोति देखी उझ्याला देखे हालीलूइया Corey अच्प कुंद ओपये शुर्ण τηिए करने वाले हैं इस सः जालफ करने वाले हैं इस जेटी経त ब Mozart a शुमासी आपके जीवन में उसे अला करने वाले हैं पर अब ये शुजी ने कहा सर का राजय निक्त है सर का राजय निक्त है पहले ऐसा कहा जाता था परमेश्र को पाना बहुत कठिन है लेकर पर भी शुजी ने कहा सर का राजय निक्त है सर का राजय निक्त है सर का राजय निक्त है हलिलुया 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 और रपी शुमसी के जनम से सबंदित में आपको बताना सा रहूं मतिकी इंचील एक ढिहाई 18 वचन से 25 वचन अगर में आपकोई नए है प्रभी ये शो मसी का जनम इस प्रकार से हुआ कि जब उसके माता मर्यम की मंगनी यूसफ के साथ हो गई तो उनकी होने से पहले ही वह पवित्रा आत्मा कि उसे गरवत ही पाई गई तो उसकी मंगनी यूसफ नाम के एक व्यक्ति से हुई थी और उनकी शादी से पहले ही वो घरवती हुए अतर उसके पती यूसफ ने जो धर्मी था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था उसे चुपके से त्याग देने का विचार किया जब इन बातों में जब इन बातों के सोच ही रहा था तो प्रभू का स्वर्वदूत उसे स्वपन में दिखाई देकर कहने लगा है यूसफ दाउत की संतान तो अपने पतनी मर्यम को अपने यहां ले आने से मत डर क्योंकि जो उसके गर्म में है वे पवित्र आत्मा की और से हैं हलेलुया सो स्वर्वदूत ने कहा जो उसके गर्ब में है वह है पुईत्र आत्मा की और से है इन दिनों में बहुत सी बातें जो हैं प्रभीश्वमसी के जन्म को लेकर होती है के क्वारी मर्यम से प्रभीश्वमसी का जन्म कैसे हुआ वो तो एक और थी परमेश्वर में पहला बंदा कैसे बनाया बैबल कहती है परमेश्वर जब आदम को बनाया तो मिट्टी से बनाया परमेश्वर सब कुछ कर सकते ही और परमेश्वर को से भी ऐसंभव नहीं है तो यह बात यह लिखी है जो उसके गर्ब में है वह है पु वह पुत्र जनेगी और तो उसका नम येशू रखना क्याकि वे अपने लोगों का उनके पापों से उधार करेगा पापों से उधार करेगा पर येशू मसी पोईत्रात्मा के द्वारा इसलिए पैदा हुआ तांकि वो लोगों का पापों से उधार कर सके पर भी शुमसी जो देतरी हुई जैसे यहुना में एक देहम लिखा है पर भी शुमसी जब देतरी हुई सर्ग शोड कर धर्पी पर आए तब एक नए धर्म की स्तापना करने के लिए नहीं आए बलके इसलिए आए तांकि लोगों पापों से उधार पा सके हलेलुया हलेलुया हाँ अपने लोगों का पापों से उधार करेगा पच्छिस वचन तक पड़िए ये सब इसलिए हुआ कि जो वचन प्रभू ने बिश्यवक्ता के द्वारा कहा था वे पूरा हो हजारों साल पहले नभीयों के द्वारा लिखा गिया था कि देखो एक हवारी मॉल रखा जाए घंध हम लोगका है परमेश महारे साथ हमारे साथ हलेलुया तो तो आसा है युवा और लुकक के इंजील में लिखा हुआ हाय लुकक 1 है उसका 26 वचन से अम लोग पढ़ेंगे अब त्यार हो जाईए अपने जीवन में आश्चों को पाने के लिए लुकायक देहाई 26 वचन से हम लोग पढ़ेंगे 32 का एपार्ट तक हम लोग पढ़ेंगे लुकायक देहाई कि छटवे महिने में परमेश्य के ओरते जिब्राइल सुर्दूत गलील के नासरत नगर में एक कुवारी के पास भीजा गया जिसकी लोगों को मालम नहीं होता है यह लिखा शटमा मीना तो इसका मतल जून नहीं है जून के महिने में जो एलशीबा थी उसको शटमा मीना लगा था एलशीबा जाने के बप्तिस्तमा देने माल यहुना की माता था उसको इसलिए यह लिखा उसके समय के बात लिखी हुई है फिर से पड़ो चटो महिने में परमेश्व की ओर से जिपराई स्वग्दूत गलील के नासरत नगर में एक कुवारी के पास भेजा गया जिसकी मंगनी यूसफ नामक दाउद के घराने के एक पुरुष से हुई थी उस कुवारी का नाम मर्यम था स्वग्दूत ने उसके पास भीतर आकर कहा अनन्द और जय तेरी हो जिस पर इश्वर का अनुगरे हुआ है प्रभू तेरे साथ हैं वे उस वचल से बहुत गभरा गई और सोचने लगी कि ये किस प्रकार का भिवादन है स्वग्दूत ने उससे कहा हे मर्यम भैबित नहीं हो कि परमेश्वर का अनुगरे तुझ पर हुआ है देख तो गरुवत होगी और तेरे एक पुत्र उत्पन होगा तो उसका नाम येश्यू रखना वे महान होगा और परमपरधान का पुत्र कहलाएगा और उसका नाम क्या रखना येश्यू रखना जिसे हम प्रभू येश्यू मसी कहते हैं हलेलुया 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 जब स्वग्दूत ने ये कहा कि तेरे एक पुत्र होगा और उसका नाम येश्यू रखना वो परमपरधान परमिश्व का पुत्र कहलाएगा त जनती स्वस्राइब ऑस्राइप आपन गी तुम कैसे होगा तो मर्यामने ने कहां यह तो पुर्श को जानते नहीं जाने के जानने का मतलु मैं मेरे साथ रखत कर दो कारा है को उसका नाम यह शुरव न वह कुण देंगी का पूतर कहलाएगा वे कैसे होगा यह कैसे होगा तो स्वर्गदूत है उसको उत्तर दिया पवित्र आत्मा तुझ पर उत्रेगा और पुट्रात्मा उत्रेगा और पर पर्दहान पर मेश्र की शाया थी पर आएगी इसलिए वे पुत्र जो उत्पर होने वाला है परमेश्र का पुत्र कहलाएगा हालेलुया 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 आपका ध्यामें इस बात के और दिलाना चाहरा हूं जो उस धर्ती के उपर रहती थी वो औरत जिसका नाम मर्यम था उसने का यह कैसे होगा यह कैसे होगा यह हो यह नहीं सकता जो स्वर्ग से स्वर्ग दूताया थी उसने कहा हो सकता है जो स्वर्ग से संदेशाया था वो था हो सकता है कि क्योंकि मर्यम सोच रही थी आज तक कभी नहीं ऐसा हुआ आज था कभी भी मेरे दादा ने परदादा ने कभी भी किसी ने नहीं बताया था इस घटना को कि एक वारी और तक संतान हुई और उसके पास आया और यह सब कुछ हुआ बक्ती यह कैसे हो बता है कि लेकिन जो सुर्ग से सुम्देशारी था सुर्ग रूठ ने कहा इछ यह हो सकता है कैसे हो सकता है तरिका लिखा हुआ है है पुतरा आत्मा तुम पर उतरेगा कि तब होगा हलेलुई या था तो है छुझ्छ पर उतरेगा तब होगा ऐसे ही हम लोग जो है जो संसार के लोग है यह सोईते यह कैसे हो सकता है आज मैं आप से कहना चाहता हूँ यह सुर्ग का संदेश है जब पोईतरात्मा तुम पर उत्रेगा तब होगा जब पोईतरात्मा तुम पर उत्रेगा यह तब होगा जब पोईतरात्मा तुम पर उत्रेगा तब होगा हलेलुया हलेलुया मर्यम कह रही है मैंने कभ पहित्रात्म पर उत्रेगा तब होगा हलेलुया आज परमेश्वर आपके जीमिनों को बदलना चाते हैं आज परमेश्वर आपके हलातों को बदलना चाते हैं आप कहते हैं यह कैसे होगा आप अपनी सोच सोचते हैं आप संसार की सोचते हैं स्वर का संदेश है आपके लिए जब पोधरात्मा तुम पर उतरेगा तब होगा हलिलुया हलिलुया जब हम कहते हैं पर यह शो मसी के नाम से चुटूगाई आप क्यो राती है बहुत स्लों कहते हैं यह कैसे होगा मैं आपको से यह कहना चाहरा हूँ सूर्थ का सूधिश है पो जब पोष्टरात्मा तुम पर उत्रेगा तब होगा हलेलुया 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 ये कैसे होगा, मेरे जीवन में चम्तकर कैसे होगा, मेरे हलाद कैसे बदलेंगे, मैं पाप में से कैसे बाहर निकल पाऊंगा, मैं नशे में से कैसे बाहर निकल पाऊंगा, मैं बिमारियों में से कैसे निकल पाऊंगा, मैं दोस्तास वन से कैसे शुट कर पाऊंगा, ये कैसे होगा यहां लिखा है जब पहुत्रा अक्मा तुम पर उत्रेगा तब होगा हलेलुया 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 आप कहते हैं परमेश्र आपसे कहते हैं कि परमेश्र आपको सफलता देना चाहते हैं परमेश्र आपको सफलता देना चाहते हैं और आपके यह कैसे होगा यह कैसे होगा मैं आपसे कहता हूं सुर्द का सुदेश आया सुदूत लेकर और उसने कहा जब पहुतरात्मा तुम पर उत्रेगा तब होगा जब पहुतरात्मा तुम पर उत्रेगा तब होगा जब तुम पहुतरात्मा तुम पर उत्रे लिया आप जब हम कहते हैं पर भी शुमस्पेनाउं से आपकी और शुट कराता है अपके यह कैसे होगा कुछ लोग तो से ग्रेंड करते हैं हां मेरे लिए हो सकता है करको Ctocks अब्मेशों से सबकुष हो सकता है बैबल में प्रभीस जीने कहा मनश्शों से तो यह झो निसमताई लिकिन प्रमेशों से सबकुष हो सकता है मनश्व लिए हो निसमता तो हम कौन है मुर्वी शहें हम सपूर सोचते हैं जैक से होगा मर्यां क Prose可 Kathot clear काalley जा पूत्राइद मद तुछ पर उतरेगा तब होगा 아 आप काते हैं मेरे पती पाप में गिरियो है आप कहते हैं मेरे पती जो है वो ले नशे में के आप है मेरे पती जा आपके घर के किसी किसी के बेटे जुवान है हलात ऐसे हैं आप कहते ही ये कैसे बदलेगा बाइबल कर बचन में परमिश्क का संदेश है जा पहुत्राद बाद पर उतरेगा अगर किसी कमरे के अंदर हंधेरा है तो हम सब मिलकर भी उसे अन्देरे को बार नह काल सकते ही लेकिन जब उसकमरी के अंदर रोशनी आएगी हैं देरा भाग जाएगा हलेलुया जो लोग अंदियारे में चल रहे थी उन्होंने बड़ा उजाला देखा तो उसको धका मार मार के बार नकालने की जुरूरत नहीं है नहीं वह निकलेगा अंदर रोशनी आएगी अंदेरा बार अंदर रोशनी आएगी अंदेरा बार हो जाएगा हलेलुया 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 हलेलुय ने हम सचम्सार संसार के और समसे मैं सब्सकाता हुं Commonwealth अभी सिस्ट काया थी मेरे ब्लड़ आई मेरे रपोर्ट मी और में पराथा चौ रहने के लिए के मेरे मेरे मुझा ने आई अई है ऑक हम लोग हरान होता है नहीं में बास्प डe ऐसे नहीं बहुत से लोग जब हम संसार के और सोचे हैं तो कहते हैं यह ऐसे कैसे हो सकता मैं आपसे कहता हूं परमेश्य का यह संदेश है मनुश्यों से यह हो नहीं सकता परमेश्य से सब कुछ हो सकता है जब पोहत्रात मां तुम पर उतरेगा तब होगा जब पोहत्रात मां जनके भूत प्रेर के बारे में उसे दुस्टात्मा कहा गया है दुस्टात्मा लोगों में होती है हम विश्वास करते हैं क्योंकि बैबल में लिखा है कि उसे लड़के को दुस्टात्मा थी उसे एक लड़की को दुस्टात्मा थी सब बातें लिखी हुई हैं परबीश मसीद दुस्टात्मा को बार निकालते रहे इसलिए विश्वास करते हैं कि दुस्टात्मा होती है तो जिसे अपनी सरलबात्षा में भूत कह देते हैं आप यह तो 40 साल से हैं कई लोग मुझे आकर कहेंगे जी यह तो हमारे दो 40 साल हो हैं हमारे तो इतने वर्चों से है हमारे तो इतनी प्रानी दुस्टात्मा है यह कैसे निकले मैं कहता हूं जब उन्हें देखो आभी प्रभी शुमसी के नाम से दुस्टात्मा निकले की है क्वंखे नहीं देनी अगर मुझे चंगाई देनी है दो इसके लिए तो मुझे बात कुछ करना पड़ेगा को परवेशवमसी के नाम से शिंप करना पहिए फैंटोय करना है तो मैं करता हूँ पर भी मेरे पासों मेरे अराम दूगा आपको श्रुकारा देना चाहते हैं पर पर शमसी आपको ब्लस करना चाहते हैं यह जब बिमारियों पे पैसा लग रहा लग रहा लग रहा वो बंद हो जाएगा आपके घर में आशिशानी शुरु हो जाएगी ऐसा नहीं है कि उपर से एक बंडल आया पैसों को और आपके घर में आगया परमेश उसके आपके आपके लिए अद्बू तरीके से काम करते हैं हलेलुया तो आप कहते हैं एक बाई याद रखिये आप कहते हैं यह कैसे होगा स्वर्ग कहता है परमेश कहते हैं जब पोईतर आत्मा तुम पर उत्रेगा तब होगा जब पोईतर आत्मा तुझ पर उत्रेगा तब होगा जब पोईतर आत्मा तुझ पर उत्रेगा तब होगा मार्ग और सप्थे और जीमन मैं हूना है अलेलुइया जा परमेश्र आहद के लिए वचन में लिखा है जा परमेश्र आपके लिए चम्दकार करना शुरू करेंगे कौन है जरोक सकता है जब परमेश्र आपके है लातों को बदलना शुरू करेंगे कौन है जरोक सकता है सच में परमेश्र आपसे प्रेम करते हैं याद रखिए कोई भी जाय आपके प्रेम ना करता हो परमेश्र आपसे प्रेम करते हैं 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 आप कहें परमेश्र मुझसे प्रेम करते हैं परमेश्र मुझसे प्रेम करते हैं और बैबल में लिख जैसे आप अपने बच्चों से प्रेम करते हैं और आप नहीं चाते कि आपके बच्चे दुखी हो नशा करके जब मेरा बेटा दके खाता रहे उससे सफलता ना मिले वो काम्याब नहों ऐसा कौन पिता है जो यह सोचता है कोई भी नहीं सोचता है मैंने देखा है अपने जीवर में जिनके पिता नशा करते हैं न वह मुझसे प्राथां करवाते हैं कि मेरा बेटे जो हैं वह आगे से नशाना करने लगजाएं उनको अपने बच्चों के स्मय पी चिंता है तो जब विका है तो मसंसार को होकर अपने बच्चों को स्युम् season देना जानते हो तो तुए तुमारा सर्गया पिता अपने मागने वालों का छिव उत्यूश्ष्ख लोना देगा वह हमारा रादिक पिता है उसने तुमारे अंदर अपना आत्मा दिया है, तुम परमेशन की संतान हो, तुम परमेशन की बेटे और बेटिया हो, परमेशन ने आपको चुना है, अठराया है, परमेशन ने पोईत्र आत्मा के द्वारा आपको शुद्र किया है, हलेलुया, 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 हलेलु होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्त्वा देना चांटे हो तो तुम bleachा आपने मांगने कप जोजना बनाते हैं बैिबल को समय लिखा है पर मे शर्क थे हैं इन जितनी जोगने कमारे लिए बनाई है उनके हाम यख सबने की बहुकर बनाई है इस पर मैंश ने आपक लिए लाब कि योजना बनाई है हलिलुया हलिलूया